कर दोस्तों आप समय लोगा हमारे चनल में बहुत बहुत बागत है आज हम लोग एक साइज फोर्सी क्लास टेंट करने जा रहे हैं जो नेचर आफ रूट से रिलेटेट है जो दोस्ते इसमें कुछ फॉर्मुले थ्यान रखना पड़ेगा यह डी का वहलू दोस्तों ग्रेट करेंगे और यह एक है सिर्फ रियल बात करेंगा कि पंद सका मतलब होगा अरे जोटेटर वींतुक अनुट से रियल की तो खाल कि टीछ थे लिगा देनी कोट अचला ग बEMट कि नो रियल रूट्स हो गया ठीक है तिह चारो फॉर्मुले दोस्तों आपको याद रखना है और इस रिलेटर दोस्तों मुझें एक साइज फोर्सी में कोईशन किस किस तरह के दिये हुए कि देए इसका पाला का पाला पार्ट हूनों को दोस्तों दिया गया है इसमें का रहा है कि फाइंड दिनेचर अफ दी डी रूट व डाव दॉट्स आफ फॉल्लेंग क्यों इसको अधी इसका हम्नों को नेचर उप्ताना है कि कैसा होगा यहां पर लिखे कि ही अ मताइब मताइब मेंक है कि एक्सकापिशन्ट यानी कि याननिकी टू डिंक्तन यान दोस्तों इंकि मजेड एड कि माइनस सेंट सी किसे आप है पाइब काम दोस्तों म nous क्या स्वार्ण ही निकालेंगे दयור कि लिकेंगे गील ऑण की धिस्यत्यimana बता हैं आरा माइनस फो डी टो होगे एक नोरी एक्वी कर चुके दिखिए हांपय एक्वन्द उप्लाइब का वल्कितना है माइनस में लेच्ट鐘 में नस चरे मिलाएं नसे कर से फारं किदना होगे है मैंने सरीकौर दीट और था एक कर सिस्टीन च देखें 4 तो जा 8 8 5 जा 40 हो गया इसका रूट्स कितना होगे दोस्तों 24 तो लिखेंगे डी इक्वल टू आ गया हम लोंको 24 अब बताइए यह क्या है 24 क्या है 0 से बड़ा है कि छोटा है बताइए कि यह दो है त्याओ लिनिंगे कि देघा है यह लिए सिंस से दी जिडेटर्ट से रूट्स आरे रीट्स अन्फुल देखीया लब अपर अग्ये क्या होता है इसका दोस्तों अंसर अब उसका दोस्तों सेंट पाट देखेंगे यह दिए गया तहाँ लिके फ़ले कि A equal to कितना है 3 है B कितना है minus 2 root 6 है C कितना है 2 है लिखेंग यहां पर we know that D equal to क्या होता है B square minus 4C तर D equal to B square B है minus 2 root 6 का whole square minus 4 into A 3 into C2 आगे देखिए देखिए माइनस के सब्सक्राइब प्लस 2 के स्क्वार 4 into root 6 के सब्सक्राइब 6 minus 4 into 3 into 2 हो जाएगा तिया जाएगा 24-24 तो बताए यह तो कैंसे लोके कितना आगे जीड़ो आगे तर डी का है जीड़ो आगे तो यह तो डी को दो जीड़ो बताए डी इकोल जीड़ो के लिए आप देखिए डी को जीड़ो के लिए क्लेए रियल एड एक्वाल है आप लेकिए देरफूर रूट्स आडुर्ट रूट्स आड़ यइए एंड ईकोल ओके इसका थर्ड पार्ट देखिए जोटें धिए थर्ड पार्ट होनुग यह दिए गहां है फाईव एक्स स्काएर मायनस फॉर एक्स प्लस बं दिया गया है किया आप लेकिए यह a equal to कितना बता है यह 5, x is a coefficient क्या होता है, a होता है, b क्या होता है, x का coefficient यानिके minus 5 and c कितना है 1, यह आप लिखे पहले, we know that d equal to क्या होता, b square minus 4 c, तो यह आप देखें, d equal to b square, b कितना है, minus 5 का बता होले, square minus 4 into a 5 into c, तो d equal to minus 5 का स्वेट कितना हो जागा, plus 25 हो जाएगा, minus 20, तो देखें, d का value यहापर क्या आगा, 5 आगा, d का वली कितना आगा, 5 आगा, 25 आगा, 25 कितना होगा, 5 होगा, तो यह इकिने, since d is greater than 0, 0 से बढ़ा होगा, roots, d का वली क्या होगा, 0 से बढ़ा दोसके क्या हो जाएगा किए शिची ते कितना हो ग्या मैनस फोर कि अब यहां आप के दूस्सितों लेसे बंगे और से लेसे जीरो हो गाई तो सही कर लीज़े का वेलु क्या था यह हो गया मैंनस फॉर अर्ड का वैलू ऊंचे का वेलू इंदि निक आले हैं तो बीयुक्त प्रमानस फोरट्प शी यह मैंस फॉर का स्कुर मानस फॉर इंटू a कि अर्फ ाफाइब इन्टू c अलंड यह हो गया मैनस फोर हो गया दिलेस दिलेसे जिएलू इसका मसलब हो ग है यह इसका दोस्तों आंशर उगा थर्ड पार्ट इसको सभी कर लिजिए गा प्रीज इसका नेक्ट्ट पार्ट देरेंगे से दिए गया है कि यहाँ पर देखें है पलिछ यह पर इसको क्राइट ऺ फ्नलाइट यह ज़ो जाएगा इंड कर दो 6 equal to 0 यह अपर लिकिए हीर a equal to कितना है 5 b ka value कितना है minus 10 and c equal to 6 है लिकेंगे we know that d equal to kya होता है b square minus 4ac आगे देखिये तो d equal to b square यहने कि minus 10 का whole square minus 4 into a 5 into c कितना 6 एद देखिये minus 10 का square कितना हो गया 100 minus 4 5 20 20 into 6 कितना हो गया minus 120 इसका value किया आगे negative 20 आगे है d k value कितना है दोस्तों minus 20 आगे इसका मतलब क्या हो गया दी लेस्ट देखिये since d less than 0 therefore no real कि रूट से इसका answer हो गया आप दोस्तों इसका फूर्थ पार्ट भी आप लोंको समझ वागए होगा अब इसका फिप्त पार्ट देखते है देखिये इसका फिप्त पार्ट में लोग यह दियागे 12 x square minus 4 root 15 x plus 5 दियागे equal to 0 तियाँ आप लिखे पले हिर एकोल डूकितना है 12 बी कितना एक गॉपिशन कितना बताये मैंनस 4 root 15 ए टी एकोल टो कितना है 5 ओके यह आप लिखे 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 स्वाय पार्ट एकोल टो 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 बी बीटिना माइनस 4 root 15 है का भॉल स्कार माइनस स्कवार एंटू एक इतना ट्रव दिंट थी कितना फाइप अगे दिखें है डी गोल्टो अंदिये माइनस का स्क्वार प्लस हो जाएगा फॉर का स्क्वार श्तीन में प्लूट नेसर कितना होगा है फिटीन हो जाएगा माइनस देखें यह जाएगा टूरे इंट फाइब गया दूस्तों जीरो की कुला गया इसका मतलब क्या हो जाएगा इसका मतलब हो गया है कि रूट्स रियल एंड इकॉल होगा लिकिन यहां पर कि सिंस डी इकॉल टू जीरो देर्फोर रूट्स आर रियल एंड इकॉल यह दूस्तों इसका आलसर होगे ठीक है अब इसका सिफ्ट पार्ट देखते हैं देखिए सिफ्ट पार्ट हम लोग यह दिया गया एकस स्क्वाइर माइनस एकस ब्लस टू इकॉल टो जीरो यहां एकसे सब्सक्राइब कुछ नहीं तेहां पले वन पुट कर देंगे लिकेंगे हीर एककोल टू कितना है वन बी कितना है यहां भी ने कुछ है यहां पर वन डाल दीजे माइनस वन सी कितना दोस्तों टू है ओके यह लिकेंगे वी नौ दाट d equal to b square minus 4 c okay तो एकए यह पुट की यह D equal to b यहांनि की minus 1 का square minus 4 into a1 into C केतना 2 अब देखें तिहां पर D equal to minus 1 का square 1 minus एट तो डी का वेलू केतना आगे है माइनस सेवन माइनस सेवन का मार्दर क्या होगा डी का वेलू क्या है नीगेतिव है यहां प्लिखेंगे सिंस दी लेज देन जीटो ठीक है देरफोर इसका नेचर कैसा हो जाएगा नो रियल रूट्स नो रियल रूट्स थे इसका अंसरल आई होब दोस्तों इसका फ़र्ष्ट का सारा पार्ट अपलों समझ में आगे होगा अब इसका सेगेंड कोशन लेखते हैं अ देखें से केंड नमा कोसिन में कहा रहा कि इफ ए और इंड डिस्ट्रिया नमब्र क्या राक एंड विजो अलग लगे दो नमबर है डैं सो देट थाट अब लिए सब्सक्राइब दिए और नम्हों दिया गया है उसका रूट्स आफ नेचर कैसा होगा दोस्तों नो डिल लुक्स होगा यानि के अमनों को सो करना है किसका फेलोट दीज़ जेस दन जीरो है नंकि निगेटिव होना चाहिए ठीक है यहां पहले लिखें गिवें के फाले गिवें एक्वेशन देह क्या दिया गया हम लोगों को यहां पर लिखेंगे two times a squared plus b squared into max square plus two times a plus b into max plus one equal to zero जेए कि अब यहां go incarnateusch व्लूल लोगोउसे निएक टूटाइम analyzer स्क्राइब फ्लस पल वी स्कोरोड बीकितना है टूटायम्स फिस प्लस भी उंसी कितना एंपे वना है अब अब гру यहां प्ली निकाल ईया दिए तो दी नहीं का लिंगा तके हो जागा आ आप है तो लिखेंगे कि भी नोट एंट इंडी इक वार्ता बताए है बीक्वाएर माईनस फोर असी इंटी ऐ बी यानिकि तु टैमस अ प्लस बी का whole square माइनस4 इंटू ए-2 थे स्क्वेश्विड्ग कु एपको देखिह क्या था बारत लाँ यहाँ जायगा टू ऌत प्लुस अ किस्वेश स्क्राइबbus ने इंट वर्य इंट ₹や श्क्राइब D equal to 4, यहां बहुत देखे, A square, A plus B equal to square करेंगे, plus B square, plus 2AB, minus 8 times A square plus B square हो जागा, आगे देखे, forces को multiply करेंगे, 4A square plus 4BA square plus 8AB, minus 8 से multiply करेंगे, minus 8A square, minus 8B square, आगे देखे, D equal to, यहां देखे, 4A square में से 8A square हो जागा, कितना हो जागा, बताएगे, minus 4A square, 4BA square में से 8B square हो जागा, कितना हो जागा, minus 4BA square, plus 8AB, देखे, हांसे क्या common आड़ा है, तक D equal to, यहां से minus 4, क्या बचा, A square, minus, minus क्या हाजाएगा, plus हो जाएगा, B square, minus, plus क्या हो जाएगा, minus 4, यहां समने common लें आते हैं, आप कितना बचा हो, 2AB, देखे, आया क्या, दोस्तों, देखे, यहां पर दोस्तों अब यहां पर कहा रहा है कि स्क्राइब दिफ्रेंट नंबर है इसका सो करना है कि इसका नेचर आफ रूट्स क्या होगा दोस्तों अब यह रूट्स होगा ठीक है तो एक जगा पुष्भ रख लिए बीक जगे रखिए देखिए यह स्कुर्ण के फ़र्में ति हमें इसका पॉसिटीव पोजिटीविटिव निगेटिव क्या हो जाएगा निगेटिव हो जाएगा यहां आप यहां पूट किझे पूट कीज illeg prostu को तोकर जहाए आ जए मैंसरी मीनस सब्सक्राइब कर सिय कर दक्रण पीक हाँ हो grouping सद्राइब कर दो सब्सक्राइब substance सब्सक्राइब थीचिया बिलस दरफ्ल खोटियर इतो इसका प्रूट्स कैसा होगा दोस्तों नो डियल रोट्स में नो रूट्स तो आप डियर्फोर नो नॉरियल कर दो करना था आहिए प्लों को समझ बहुत आसान दूस्तों तरह को शेन ग्जामें आते हैं इसका थर्ड नमर देखिए दूस्तों देखिए थर्ड नमा कुश्य नमा काड़ा है कि so that the roots of the equation x square plus bx minus q square are real for all real value of P and Q काड़ा कि P and Q के हर real value के लिए इसका roots दोस्तों क्या होगा real होगा मतलब P and Q के हर value के लिए इसका roots जो होगा greater than 0 होगा देखिए आपे यहां पर लिखे फ़रे गिवन एक्वेशन लिखे यहां पर गिवन एक्वेशन का दिया आगे x square plus px minus q square equal to kya zero त्याहां पर नहीं कुछ हाए x का कोफें त्याहां पर लिख लेचे लिखेंगे here a equal to केतना 1 b equal to केतना p and c equal to केतना minus q square त्याहां से लिखेंगे we know that d equal to क्या हो जाएगा b square minus 4ac आगे देखिए तो यह d equal to b square b केतना दूस्तों p k square minus 4 into a 1 into c minus q square अब देखिए वा जाएगा p square minus minus plus 4 q square अब देखिए दूस्तों यहां पर तर दी इकोल यहां पर क्या है p square plus 4 q square देखिए दूस्तों यह square के format पर है यहां में देखिए whole square है यह तो positive है यह whole square the square of any number always greater than 0 यानि कि हम ऐसा positive हो हो देखिए यह भी हो जाएगा positive क्योंकि square के form है यह भी दूस्तों हो जाएगा positive फोर तो positive है positive positive एड करेंगे क्या हो जाएगा positive यह जाएगा लिखेंगे since d is greater than 0 therefore roots are real for all real value और पी एंड क्यों कोई भी दोस्ते हम positive negative कुछ भी पूट कीजिएगा इसका वेल्ट के आएगा हमेशा इसका डियाल ही आए मतलब